हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज इस वीडियो में बात हम लोग करेंगे modals verbs के बारे में। modals वर्ब क्या होते हैं, इनकी संख्या कितनी होती है, स्ट्रक्चर के बारे में बात करेंगे और सबसे बड़ी बात कैन, मे, should, must और Ought to के यूज के बारे में पढ़ेंगे। तो आप इस वीडियो को ज़रूर अंत तक देखिएगा और चैनल पर पहली बार हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं यूज के बारे में। कि जैसा कि आपको मालूम है modals verbs जो होते हैं वो दस होते हैं। तो modals verbs को समझने से पहले ऑक्सिलरी verbs, जिसका एक और नाम है हेल्पिंग verbs, को समझते हैं। ऑक्सिलरी verbs तीन प्रकार के होते हैं, कौन कौन? प्राइमरी, modals और मार्जिनल्स। प्राइमरी ग्यारह, modals दस और मार्जिनल तीन। तो आज इस वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे modals जो कि ट्वेल्थ के एग्जाम में तीन से चार मार्क्स के पूछे जाते हैं। तो आज हम लोग इसी modals को पढ़ते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। modals जैसा कि दस होता है, आपको बिल्कुल मालूम है कौन कौन। Can, could, may, might, will, would, shall, should, must, ought to. Modals कितने? दस। कौन कौन? Can, could, may, might, will, would, shall, should, must, ought to. और सबसे इंपॉर्टेंट बात याद रखिएगा कि modals के बाद हमेशा वर्ब वन का यूज होता है। तो आप इस पॉइंट को नोट कर लीजिए कि modals के बाद वर्ब वन, जैसा कि स्ट्रक्चर में आप देख रहे हैं subject plus modal auxiliary verbs plus verb one. इससे एग्जाम में क्वेश्चंस आपके पूछे ही जाएंगे। Subject plus modal auxiliary verbs plus verb one, ये आपको बिल्कुल याद हो जाना चाहिए। modals कितने? दस। और इस पॉइंट से आपके एग्जाम में क्वेश्चंस, करेक्ट सेंटेंस और फिल इन द ब्लैंक्स तो जरूर आएंगे। तो ये पॉइंट आप याद रखिएगा, जैसा कि मैंने स्ट्रक्चर में भी लिखा हुआ है, subject plus modal auxiliary verbs plus verb one. तो अब कुछ modals को पढ़ते हैं जो कि एग्जाम के लिए बेहद इंपॉर्टेंट है। तो चलिए पहले modals की, की तरफ बढ़ते हैं। तो पहला आपका modals क्या है? कैन। कैन का हिंदी आपको मालूम है सकना। यूज कहाँ होता है समझते हैं। सामर्थ्य, क्षमता, शक्ति, यानी जब भी कैपेसिटी की बात होगी, एबिलिटी की बात होगी, तो आप किसका यूज कीजिएगा? कैन का। कैन आपको मालूम है हंड्रेड परसेंट। सामर्थ्य, क्षमता, शक्ति। एग्जाम्पल से आपका क्लियर हो जाएगा। मैं यह काम कर सकता हूँ, I can do this work. देखिए कैन आपका modal है और इसके बाद क्या आया? We one आपका आ गया।
और मैं यह काम कर सकता हूं, तो इसमें किस चीज की बात है? आपका सामर्थ्य की बात है, क्षमता की बात है। वह अंग्रेजी बोल सकता है, ही कैन स्पीक इंग्लिश, यानी कि इसमें एबिलिटी की बात है। तुम उसे पीट सकते हो, यू कैन बीट हिम। तो जब भी आपका सामर्थ्य, क्षमता और शक्ति की बात होगी तो आप किसका यूज कीजिएगा? कैन का। और ये पॉइंट आप हमेशा याद रखिएगा कि मॉडल ऑक्सिलरी verbs के बाद वर्ब वन का यूज होता है। कैन का यूज आप समझ गए, सामर्थ्य, क्षमता और शक्ति को दिखाने के लिए किसका यूज किया जाता है? कैन का। अब बात करते हैं मे के यूज के बारे में। तो देखिए मे का भी हिंदी होता है सकना, लेकिन कितना परसेंट? पचास परसेंट। देखिए ये संभावना बताता है, अनुमति बताएगा आपका, अनुरोध बताएगा, पॉसिबिलिटी, परमिशन और रिक्वेस्ट। मे का यूज बढ़िया से समझिएगा। मे का हिंदी क्या हुआ? सकना, पचास प्रतिशत, संभावना बताता है, अनुमति, अनुरोध। आज वर्षा हो सकती है, it may rain today, यानी कि संभावना है। संभावना दिखाने के लिए मे का यूज करते हैं। तो आज वर्षा हो सकती है कैसे बनेगा? It may rain today. अनुमति, आप अंदर आ सकते हैं, you may come in. Permission, अनुमति के लिए आप मे का यूज कीजिएगा, आप अंदर आ सकते हैं, तो कैसे बनेगा? You may come in. क्या मैं अंदर आ सकता हूं? May I come in. इच्छा, देखिए आपकी यात्रा मंगलमय हो, May you have a happy journey, may God help you, भगवान आपकी मदद करे। तो इच्छा, ब्लेस की बात होगी तो भी आप यूज कीजिएगा किसका? मे का। नेक्स्ट बात करते हैं शुड का। शुड का हिंदी क्या होता है? चाहिए। must का हिंदी चाहिए, Ought to का हिंदी चाहिए। तो क्या अंतर है तीनों में, समझिएगा बढ़िया से। शुड का यूज करते हैं चाहिए, जो जनरल सलाह होता है, उपदेश होता है, कर्तव्य होता है। must का यूज वहां करेंगे जब अवश्य की बात होगी, और Ought to का यूज कहाँ करेंगे? जब बात होगी नैतिक कर्तव्य की, सामाजिक की, कानूनी की। तो अब सबसे पहले समझते हैं शुड के बारे में। शुड चाहिए, सलाह, उपदेश, कर्तव्य। उसे पढ़ना चाहिए, ही should read. आपको सुबह में टहलना चाहिए, you should walk in the morning. आपको सवेरे जगना चाहिए, you should get up early. तुम्हें ईमानदार बनना चाहिए, you should be honest. तो शुड का यूज कब कीजिएगा? जब सलाह, उपदेश, कर्तव्य की बात होगी जनरल।
should चाहिए, उसे पढ़ना चाहिए, he should read. आपको सुबह में टहलना चाहिए, you should walk in the morning. आपको सवेरे जगना चाहिए, you should get up early. तुम्हें ईमानदार बनना चाहिए, you should be honest. तो ये आपका हो गया should का यूज। अब समझते हैं must का यूज। must अवश्य चाहिए, जोरदार सलाह, आपको यह दवा अवश्य लेनी चाहिए, you must take this medicine. देखिए दवा तो आपको बिल्कुल अवश्य लेनी चाहिए, तो उसके लिए यूज क्या होगा, must का। हमें प्रतिदिन अवश्य व्यायाम करना चाहिए, we must take exercise every day. हमें प्रतिदिन अवश्य व्यायाम करना चाहिए, we must take exercise every day. हमें समयनिष्ठ अवश्य होना चाहिए, we must be punctual. तो ये आपका हो गया must का यूज, जोरदार सलाह, अवश्य चाहिए। नेक्स्ट बात करते हैं पांचवा आपका Ought to, हिंदी होता है चाहिए, नैतिक बाध्यता। हमें अपने माता पिता का कहना मानना चाहिए, we ought to obey our parents. हमें अपने माता पिता का कहना मानना चाहिए, we ought to obey our parents. आपको दयालु होना चाहिए, you ought to be kind. आपको दयालु होना चाहिए, you ought to be kind. Note को समझिएगा, सामान्यतः चाहिए के लिए should का यूज करते हैं, अवश्य चाहिए के लिए must का। नैतिक कर्तव्य की बात होगी या सामाजिक या कानूनी की बात होगी तो किसका यूज करेंगे, Ought to का। सामान्यतः चाहिए के लिए किसका यूज करेंगे, should का। अवश्य चाहिए के लिए must का। नैतिक, सामाजिक, कानूनी की बात होगी तो Ought to का। तो आज इस वीडियो में हम लोग पढ़े modals के बारे में। modals कितने होते हैं, टेन होते हैं। modals के बाद V one, can, may, should, must और Ought to, ये पांच इंपॉर्टेंट यूज हम लोग इस वीडियो में पढ़े। इन पांचों यूज के बारे में आप अच्छी तरह से समझ गए होंगे। इसे आप एक कॉपी में अच्छी तरह से नोट कर लीजिएगा और जब भी समय मिले तो अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर कीजिएगा। ओके, धन्यवाद।